हेलो बच्चों, नाइस टू मीट यू। देखो बेटा, हम लोग क्लास इलेवेंथ की बात करने जा रहे हैं, चैप्टर नंबर सेवन की, ठीक है। आप <clears throat> आप अपने एनसीईआरटी ओपन करोगे तो आप देखोगे कि जो चैप्टर नंबर सेवन है, ठीक है, स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल की बात किया गया है, ठीक है। इसमें एनसीईआरटी ने कुछ स्टार्ट, जैसे पहले चैप्टर जो प्रीवियस जब एनसीईआरटी में पोर्शन डिलीट नहीं हुए थे, ठीक है, इस साल बहुत बदलाव कर दिया गया है। इस चैप्टर में सिर्फ आपको एम्फीबियंस के बारे में स्टडी करनी है, वो भी मेन राना टिगराना, ठीक है। बाकी चीज़ों के बारे में आपको क्लास इलेवेंथ में नहीं पढ़ाया जा रहा है, ठीक है, जिसमें एनिमल टिश्यू, कॉकरोच, ये सब सारे पोर्शंस हटा दिए गए एनसीईआरटी से। तो आज हम लोग ये न्यू एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग हम लोग आज स्टडी करने जा रहे हैं, ठीक है, जिसमें आप पहले ही पढ़ चुके हो एनिमल किंगडम के बारे में, ठीक है। एनिमल किंगडम में ये आपने ये पढ़ा था, जितने भी एनिमल किंगडम में रखे गए हैं वो सारे एनिमल क्या हैं, मल्टी सेलुलर हैं, ठीक है। फिर भी यहाँ एनसीईआरटी ने लिखा हुआ है, in the preceding chapter you came across the large variety of organism. जो आप बहुत सा- इस, जब एनिमल किंगडम मतलब एनिमल क्लासिफिकेशन आपने पढ़ा था तो बहुत सारे एनिमल्स के बारे में पढ़ा था, ठीक है। उसमें से यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर ऑर्गेनिज्म के बारे में भी पढ़ा होगा, ठीक है। यूनिसेलुलर में आप कौन कौन से ऑर्गेनिजम्स के बारे में पढ़े थे, तो ईस्ट के बारे में पढ़ा होगा, ईस्ट जो होता है यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, ठीक है। बैक्टीरिया पढ़ा होगा आपने, फिर क्या पढ़ा होगा, बैक्टीरिया मोनेरा से बिलोंग करता है, ईस्ट प्रोटिस्ट फंजाई से बिलोंग करती है, ठीक है। इसके बाद आपने पढ़ा होगा यूग्लिना, देन अमीबा, ठीक है, और सारे ऑर्गेनिजम्स हैं जो यूनिसेलुलर हैं, ठीक है। मल्टी सेलुलर में तो बहुत सारे आ जाएंगे, पोरीफेरा, सिलेंट्रेटा जिसको निडेरिया बोलते हैं, प्लेटी हेलमिन्थिस, ठीक है, एस्केल हेलमिन्थिस, और क्या आ जाएगा, मोलस्का आ जाएगा, इकानोडर्मेटा आ जाएगा, ठीक है, हेमिकार्डेटा आ जाएगा, ये सब मल्टी सेलुलर हैं। फिर कार्डेटा में बहुत सारे आप एनिमल्स के बारे में स्टडी करोगे, ठीक है। तो यहाँ बात की गई है सेकंड लाइन में एनसीईआरटी के कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म जो भी होते हैं, जितने भी यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं, वो सभी के सभी ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जो पूरी लाइफ सिंगल सेल से ही अपनी लाइफ को क्या करते हैं, एक्सपेंड कर लेते हैं, ठीक है। और वो सिंगल सेल से ही डाइजेशन भी कर लेते हैं, ठीक है, रिस्पिरेशन भी, डाइजेशन करके अपने फूड को ऑब्टेन भी कर लेते हैं, रिस्पिरेशन भी कर लेते हैं उसी सेल से, तो इनमें रिस्पिरेशन कैसा होगा, सेलुलर रिस्पिरेशन हो जाता है, ठीक है। रिप्रोडक्शन भी कर लेते हैं, मतलब एक से दो ऑर्गेनिजम्स का क्या कर लेते हैं, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के प्रोसेस से ये प्रोड्यूस भी कर लेते हैं, अपना ऑर्गेनिजम्स को बना भी लेते हैं, ठीक है, perform by the single cell. तो इट इज राइट ना। इन जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है like a bacteria, yeast, euglena, amoeba, जितने भी ये एनिमल्स होते हैं वो क्या कर सकते हैं, वो एक सेल से पूरी अपना डाइजेशन, रिस्पिरेशन, रिप्रोडक्शन, ठीक है, ये सारे प्रोसेस को क्या कर लेते हैं, डन कर लेते हैं। वहीं हम अदर हैंड में बात कर रहे हैं मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म, जैसे कि हम लोग क्या है, मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, हम लोग हायर कार्डेटा में जाते हैं, जितने भी कार्डेटा में है वो क्या है, देखो मल्टी सेलुलर मतलब मोर देन वन सेल तो जो एनिमल एनिमलिया किंगडम है वो सब मोर देन वन सेल के वाले हैं, ठीक है? तो वो सब मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं। तो जितने भी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में देखा गया तो जो complex body of multi cellular animal है, ठीक है? Same basic function are carried out by the different group of cell मतलब देखो, जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है और जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है, दोनों को डाइजेशन करना है, ठीक है? दोनों डाइजेशन करेंगे, ये भी रिस्पिरेशन करेगा, ये भी रिप्रोड्यूस करेगा, ठीक है? बट यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में सिंगल सेल के द्वारा ही डाइजेशन हो जा रहा है रिस्पिरेशन हो जा रहा है रिप्रोड्यूस भी कर ले रहा है। लेकिन जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म है, ये ग्रुप ऑफ़ सेल से ये सारे फ़ंक्शन को क्या कर रहे हैं? परफॉर्म कर रहे हैं। In as well organise manner हम क्या कर रहे हैं? ऑर्गेनाइज मैनर में हमारे बॉडी के सेल्स क्या कर रहे हैं? इस फ़ंक्शन को परफॉर्म कर रहे हैं। The body of the of a simple organism like a hydra hydra की बात किया गया है, ठीक है? हाइड्रा जो है देखो इनमें जो ग्रुप ऑफ़ सेल मतलब ये मल्टी सेलुलर तो है बट टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन इसमें देखने को मिला था हम लोग को, ठीक है? हाइड्रा में कैसा है? आपको बॉडी स्ट्रक्चर आपको याद होगा, ठीक है? इसमें टिश्यू लेवल ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिला था तो एनसीईआरटी ने यहाँ मेंशन भी किया है hydra is made up of different type of cell and number of cell in each type can in thousand may be can ये किसमें हो सकता है? Type can be in thousand ये थाउज़ेंड में हो सकता है, ठीक है? तो ये इनमें जो ग्रुप ऑफ़ सेल्स मिल करके टिश्यू बनाए हैं, ठीक है? तो ये स्पेसिफिक फ़ंक्शन परफॉर्म करते हैं। इनमें भी रिस्पिरेशन होता है डाइजेशन होता है और रिप्रोडक्शन होता है। कौन सी रिस्पिरेशन होती है? बाइनरी बडिंग के थ्रू ये रिप्रोड्यूस करते हैं मतलब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इनमें देखने को पाया जाता है, ठीक है? फिर नीचे लिखा गया है the human body is compose of million of million billion of cell जो ह्यूमन बॉडी है, जो हमारी बॉडी है, वो बहुत सारे सेल से मिलके बने हुए हैं, ठीक है ना? तो परफॉर्म वेरियस फ़ंक्शन जो बहुत सारे फ़ंक्शन को परफॉर्म करती है, ठीक है? और how do these cells in the body work together कैसे ये हमारे बॉडी के अंदर ये सारे सेल्स क्या कर सकते हैं? परफॉर्म करते हैं, ठीक है? तो इसमें हमने पढ़ा था अर्लियर क्लासेस में जो मल्टी सेलुलर एनिमल होते हैं ग्रुप मतलब डिफाइन भी किए थे कि what is the tissue tissue क्या what is the tissue tissue है क्या? तो हमने यही पढ़ा है कि tissue is a group of cell क्या है टिश्यू मान लीजिए एक सिंगल सेल था, उससे सेल डिवीज़न कर करके क्या किया? बहुत सारे सेल का फॉर्मेशन कर दिया, ठीक है? और ये सारे सेल मिलकर के क्या कर रहे हैं? एक तरह का काम परफॉर्म कर रहे हैं। तो दैट्स वाई इनको क्या बोला गया? टिश्यू बोला गया, ठीक है? तो what is a tissue? Tissue is a group of cell which perform similar function and they have same origin. उनकी भी ओरिजिनिटी कहाँ से हुई है? एक ही मदर सेल से, पेरेंट से हुई है। तो such type organisation is called tissue कहते हैं, ठीक है? You may surprise, तुम्हें जान के आश्चर्यजनक होगे, तुम जान के चौंक जाओगे। क्या चौंक जाओगे कि जो कॉम्प्लेक्स एनिमल टिश्यू है वो सिर्फ़ के सिर्फ़ चार टिश्यू से मिलकर बने हैं। जो हमारी बॉडी है वो हम कितने आ, कितने टिश्यू से मिलकर बने हैं? तो ओनली फोर टिश्यू से मिलकर बने हैं। कौन कौन से टिश्यू से मिलकर बने हैं? तो देखो हमारी बॉडी कवर्ड है तो एपिथेलियल टिश्यू से मिलकर बने हैं, ठीक है। हमारे बॉडी के अंदर फ्लूइड भी है, सपोर्ट भी करता है, ठीक है। तो हम क्या किसके हो गए? कनेक्टिव टिश्यू के बने हैं, ठीक है। और क्या है हमारे बॉडी के अंदर?
देखो एपिथेलियल टिश्यू हो गया, कनेक्टिव टिश्यू हो गया और मसल्स, तो मस्कुलर टिश्यू पाई जाएगी। और हमारे बॉडी के अंदर क्या होता है, हम रिस्पॉन्ड टू मतलब क्या करते हैं, किसी स्टिमुलस के अगेंस्ट रिस्पॉन्स करते हैं, मतलब हमारे बॉडी के अंदर नर्व सेल्स भी पाए जाएँगे, तो नर्वस टिश्यू भी पाया जाता है। ये चार टिश्यू है, ठीक है। तो आपको बताया जाता है कि जब हम माँ के यूट्रस में होते हैं, ठीक है, जब हमारा जन्म होता है, ठीक है, जब हम फर्टिलाइज होते हैं, तो उस समय हम हम कैसे एनिमल्स हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक हैं, ठीक है। हम लोग डिप्लोब्लास्टिक, ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल्स पढ़े थे एनिमल किंगडम के अंदर, ठीक है। जो ऑर्गेनिजम्स टू जर्म लेयर्स के बने हैं उनको डिप्लोब्लास्टिक कहते हैं। जो organism more than three more than मतलब टू, मतलब बोल सकते हो organism which made up of three germ layers are known as triploblastic. तो जो ऑर्गेनिज्म थ्री जर्म लेयर से मिलकर बना है उनको क्या बोल रहा जा रहा है, ट्रिप्लोब्लास्टिक बोला जा रहा है, ठीक है। तो हम कैसे एनिमल हुए, ह्यूमन कैसा एनिमल हो गया, ट्रिप्लोब्लास्टिक हो गया, ठीक है। तो जो आउटर लेयर, इसको मान लो एक्टो, ये क्या हो गया मीजो, और ये क्या हो गया एंडो, ठीक है। इन्हीं तीन लेयर से हमारे बॉडी के अंदर की जो टिश्यू है डेवलप होती है, ठीक है। तो जो मीज एक्टो है, जो मीजो है और जो एंडो है, तो देखना है कि एक्टो और मीजो, ठीक है, एक्टो एक्टोडर्मल, ठीक है, और मीजोडर्मिस, ये दोनों मिलके क्या बनाते हैं, एपिथेलियल टिश्यू बनाते हैं, एपिथेलियल टिश्यू का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। तीन एक्टो कौन कौन सा, एक्टो, मीजो और एंडो, ये तीनों टिश्यू मिल करके एपिथेलियल टिश्यू का फॉर्मेशन करते हैं। फिर से बोल रहा हूं, देखो वी आर ट्रिप्लोब्लास्टिक एनिमल जिसमें थ्री जर्म लेयर्स पाए जाते हैं, ठीक है। कौन कौन से, ectoderms, ectoderms, mesoderms, endoderms. Ecto, meso, endo तीनों मिल करके कौन सी टिश्यू का फॉर्मेशन करते हैं, एपिथेलियल टिश्यू का फॉर्मेशन करते हैं, ठीक है। वहीं जो हमारी कनेक्टिव और, और मसल्स हैं, ठीक है, जो कनेक्टिव टिश्यू है, ठीक है, और जो मस्कुलर टिश्यू है, ये दोनों जो है ये किस लेयर से डेवलप हो रहे हैं, तो मीजो, ये मीजो से डेवलप होते हैं, ठीक है। कनेक्टिव टिश्यू और मस्कुलर टिश्यू का जो फॉर्मेशन होता है वो कौन करता है, मीजोडर्म्स करता है, ठीक है। और जो हमारा नर्वस टिश्यू है, ठीक है, इसका फॉर्मेशन कौन करेगा, तो एक्टोडर्म करेगा। कौन करेगा, एक्टोडर्म। तो देख लो epithelial tissue develop from ecto, meso, endo, तीनों लेयर से डेवलप होती है एपिथेलियल टिश्यू। जो मस्कुलर टिश्यू है और जो कनेक्टिव टिश्यू है वो सिर्फ मीजोडर्म, मीजो लेयर से डेवलप हो रही है, ठीक है। और जो एक्टोडर्म है हमारा वो सिर्फ बनाएगा क्या, नर्वस टिश्यू बनाएगा, ठीक है। इतना आपको याद रखना है। अब आ जाइए आगे, these tissue are organise and space. देखो हमने बताया एपिथेलियल टिश्यू, ठीक है, connective tissue, muscular tissue and nervous tissue, ये चार टिश्यू के बात की है, ठीक है। ये फोर टिश्यू का डेवलपमेंट हमारे किससे हो गया है, जर्म लेयर से हुआ है, ठीक है? ट्रिप्लोब्लास्टिक है that's why ecto meso endo ठीक है? तीनों लेयर्स के डेवलपमेंट किसकी हो रही है? इसकी हो रही है। मीजोडर्म से डेवलपमेंट किसकी हो रही है? इन दोनों टिश्यू की हो रही है। और एक्टोडर्म क्या बना रहा है? नर्वस टिश्यू भी बना रहा है, ठीक है? तो ये तीन जो हमारे जर्म लेयर्स हैं, ये टिश्यू का बना रहा है। ये सारे टिश्यू असेंबल होके क्या बनाएँगे? ऑर्गन्स बनाएँगे। These tissue are organize in specific proportion and pattern to form organ. क्या बनाते हैं ये टिश्यू ऑर्गेनाइज होके? ये टिश्यू ऑर्गेनाइज होके ऑर्गन्स बनाते हैं। सच है कैसे, किस टाइप के ऑर्गन? जैसे स्टमक हो गया, लंग्स हो गया, ठीक है, हार्ट हो गया, किडनी हो गया, ब्रेन हो गया, बहुत सारे हमारे बॉडी के अंदर ऑर्गन्स हैं। ये सारे के सारे मिलकर के क्या बनाएँगे? ऑर्गन्स का डेवलपमेंट करेंगे। और ऑर्गन मिलकर के क्या बनाएगा? ऑर्गन सिस्टम बनाएगा। ऑर्गन मिलकर के क्या बनाएगा बेटा? ऑर्गन सिस्टम बनाएगा, ठीक है। When two or more organ perform common function, जब दो या दो से ज्यादा ऑर्गन एक तरह का काम करते हैं, ठीक है। व्हेन टू आर, देखो जब दो या दो से ज्यादा ऑर्गन मिलकर के क्या बनाते हैं, काम करते हैं, ठीक है, they are physical, क्या कहा जाए फिर से देखो, when two or more organ perform common function by their physical या chemical interaction by together form organ system. क्या बनाएँगे? ऑर्गन सिस्टम। जैसे कि हम अपनी बॉडी की बात कर लें, ठीक है, लाइक देख, ठीक है, जस्ट मिनट, क्लियर है। तो देखो यहाँ पे ये जो ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम की बात करोगे, ठीक है, कुछ ऐसा स्ट्रक्चर्स देखने को मिलता है हम लोग के बॉडी के अंदर, ठीक है। तो देखो हमारे बॉडी के अंदर क्या क्या मिल रहा है, माउथ मिल रहा है, ठीक है। माउथ के अंदर आपको कौन सा ऑर्गन मिल जाएगी, टंग मिल जाएगी, और क्या मिल जाएगा, इसोफेगस मिल जाएगा, ठीक है, स्टमक मिल जा रहा है, यहाँ पे पेंक्रियाज मिल जाएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन मिल जाएगा, लार्ज इंटेस्टाइन मिल जाएगा, ठीक है। तो ये देखो एलिमेंट्री कैनाल जो है बहुत सारे ऑर्गन से क्या हो रही है, अटैच हो रही है। पहला है बक्कल कैविटी जिसमें टंग है, ठीक है, स्टमक है, ठीक है, और क्या है, पेंक्रियाज है, इंटेस्टाइन है, ठीक है। ये सारे ऑर्गन्स मिल करके एक तरह का काम परफॉर्म कर रहे हैं, किस चीज का, डाइजेशन का।
कैसा काम कर रहे हैं बेटा? डाइजेशन का काम कर रहे हैं, ठीक है। दैट्स वाई यहाँ पे बताया गया है when two or more organ perform common function, जब दो या दो से ज्यादा ऑर्गन्स मिल करके एक तरह का काम करते हैं, ठीक है, बाय देयर फिजिकल और chemical interaction by together they form organ system. क्या बनाते हैं वो? ऑर्गन सिस्टम बनाते हैं, like a digestive system, respiratory system, ठीक है, एक्सक्रीटरी सिस्टम। बहुत सारे हमारे बॉडी में, अ, सिस्टम है, जैसे कि respiratory system, reproductive system, excretory system, ठीक है, डाइजेस्टिव सिस्टम, रिस्पिरेटरी सिस्टम, ये सारे सिस्टम क्या है, ऑर्गन के असेंबलिंग से ही बन रहे हैं, राइट ना। अब आ जाओ नेक्स्ट लाइन में, आप देखोगे एनसीईआरटी ने क्या बात किया है कि जो सेल है, जो टिश्यू है, ठीक है, जो सेल है, देखो यहाँ पे cell, tissue, organ and organ system split up work and they division. मतलब ये क्या करते हैं, जो cell, tissue, organ, organ system, मतलब जो हमारी बॉडी वेल ऑर्गेनाइज्ड है, ये क्या करेगी, ये वर्क को डिस्ट्रीब्यूट कर देगी, ठीक है। इसी को बोलते हैं division of labour and contribute the survival of the body as well whole. और अच्छे से ये सारे काम को क्या करेगी, परफॉर्म करेगी। तो organ in our body is made up of one or more type of tissue. You also know that कौन कौन सा, epithelial tissue, connective tissue, muscular tissue and neural tissue, ठीक है, नर्वस टिश्यू बोलते हैं, ठीक है। बट इस चैप्टर में हमें पढ़ना है डिटेल में Frog के बारे में। किसके बारे में पढ़ना है बेटा? Frog के बारे में हमें पढ़ना है, जिसमें मॉर्फोलॉजी पढ़ोगे, ठीक है, एनाटॉमी पढ़ोगे। Frog का हमें क्या पढ़ना है, मॉर्फोलॉजी, एक्सटर्नल, इंटरनल, ठीक है, दोनों पढ़ना है। Frog की हमें मॉर्फोलॉजी पढ़नी है, एनाटॉमी पढ़नी है, ठीक है, और उसके वेरियस टाइप के सिस्टम के बारे में पढ़ना है, जैसे कि digestive system, excretory system, reproductive system, ठीक है, सर्कुलेटरी सिस्टम। देन ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, अ, Frog की क्लासिफिकेशन का, ठीक है। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं, अ, जो ये Frog है, इसको जो ये आपके चैप्टर में पढ़ा जा रहा है, ये जनरल Frog है जो इंडिया में बहुत ही कॉमन है, जिसका नाम है राना टिग्राना। क्या नाम बोलते हैं बेटा इसको? राना टिग्राना, ठीक है। इसको निक नेम में बोलते हैं बुल Frog। क्या बोलते हैं इसको? इसका निक नेम हम लोग ने दिया है व-, अ, वुल्फ Frog। राना टिग्राना को निक नेम में क्या बोलते हैं? बुल Frog, राइट। अब इसके हम लोग क्लासिफिकेशन को समझेंगे, ठीक है। तो इसका क्लासिफिकेशन आपको देखने को मिलता है, ठीक है, जो है फाइलम, कार्डेटा किस फाइलम से बिलोंग करता है? कार्डेटा फाइलम से बिलोंग करता है, ठीक है। उसके बाद आप पढ़ोगे सब फाइलम के बारे में, सब फाइलम, तो ये इसका सब फाइलम क्या हो गया? वर्टिब्रेट है, ठीक है। इनमें बैकबोन डेवलप होगा, बट देखो एंडोस्केलेटन तो है इनके बॉडी में, लेकिन एक्सोस्केलेटन इनके बॉडी में नहीं पाया जाता है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। बट इनको सब फाइलम क्या हो गया? वर्टिब्रेटा, ठीक है। इनका सब फाइलम नेम क्या आ गया बेटा? वर्टिब्रेटा, ठीक है। थर्ड पढ़ोगे सेक्शन, सेक्शन पढ़ा होगा आपने नेथोस्टोमेटा, क्या बोलते हैं इसको? नेथो, नेथोस्टोमेटा, ठीक है। देन फोर्थ में हम पढ़ेंगे सुपर क्लास। सुपर क्लास में कि, आ, किसमें रखा गया? इनमें लिम्स पाए जाते हैं, ठीक है। हाइंड लिम्स, फोर लिम्स, दोनों लिम्स प्रेजेंट हैं, इसलिए इनको क्या कहा जाएगा? टेट्रापोडा। क्या बोलते हैं इसको? टेट्रापोडा, ठीक है। देन फिफ्थ नंबर पे हम पढ़ सकते हैं क्लास, क्लास एम्फीबिया होगा, सबको पता है कौन से क्लास में रखा गया इसको? एम्फीबिया में, ठीक है। सिक्स नंबर पे हम लोग क्या समझ सकते हैं बेटा? फैमिली, तो फैमिली जो है वो कौन सी है? रानी डी, ठीक है। फैमिली रानी डिया, ठीक है। देन आता है बेटा राना टिग्राना, आप पहले ही पढ़ चुके हो। तो एक देखो जो साइंटिफिक नेम है बुल फ्रॉग का, बुल फ्रॉग का जो साइंटिफिक नेम है वो राना टिग्राना है। तो राना जो है वो जीनस हो गया और टिग्राना जो है वो स्पीसीज हो गया, ठीक है। क्लासिफिकेशन का सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट क्या होती है? स्पीसीज होती है, ठीक है। ये याद रखना, आप लोग को पहले ही पढ़ा दिया गया है, ठीक है, क्लासिफिकेशन में। तो आप क्या लिखोगे? जीनस, जीनस जो होगा वो क्या होगा? राना। और जो स्पीसीज होगा, जो सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट है एनिमल क्लासिफिकेशन का, ठीक है, क्लासिफिकेशन की सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट क्या होती है? स्पीसीज होती है, ठीक है। जो यहाँ पे बुल फ्रॉग का, ठीक है, क्या होगा? स्पीसीज टिग्राना, ठीक है। तो जब भी हम इसको लिखेंगे अंडरलाइन कर देंगे, ठीक है, क्योंकि इटैलिक में लिखा, जब भी टाइप किया जाता है साइंटिफिक नेम को तो इटैलिक लैंग्वेज में टाइप करते हैं, और अगर हम हैंड रिटर्न कर रहे हैं तो उसको क्या करेंगे? साइंटिफिक नेम क्या हो गया? राना टिग्राना, ठीक है, और अंडरलाइन कर देंगे, ठीक है। दिस इज. अब बेटा हम लोग राना टिग्राना की बात कर लेते हैं। जो इंडिया राना टिग्राना का निक नेम क्या हो गया? बुल फ्रॉग, या बुल फ्रॉग का साइंटिफिक नेम क्या हो गया? राना टिग्राना, ठीक है। अब आइए पीडीएफ मैंने आप लिए बनाया है, ठीक है, देखते हैं। ये पीडीएफ एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग है, ठीक है, एनसीईआरटी का ही है। तो देखो इसमें morphology refer to the study of external visual features. Morphology किसको रिफर करती है कि एक्सटर्नल फीचर्स क्या हैं, उस जो एनिमल है, जो Frog है, उसका एक्सटर्नल फीचर्स क्या देख सकते हो कि इसमें आईज है कि नहीं है, माउथ है कि नहीं है, इसका कलर कैसा है, इसमें लिम्स प्रेजेंट है कि नहीं है, ये सारे कैरेक्टर्स को ही क्या करते हैं, morphology, visual feature, external visual features जो हमें दिखाई दे रहा हो, जिसके बेस पे हम उसको क्या कर रहे हैं, कैरेक्टराइज कर रहे हैं। In this chapter, in this case plant and microbes, the term morphology specially means only this, ठीक है। In case animal, this refer to the external appearance of the organ and part of the body, ठीक है। अब चलिए Frog की बात हो गई है, Frog के बारे में हमने इतना पढ़ा, ठीक है, क्लासिफिकेशन पढ़ा, एक बार और देख लीजिए क्लासिफिकेशन में क्या पढ़ा, ठीक है। फाइलम पढ़ा, फाइलम Frog जो है किस फाइलम से बिलोंग करेगा, कार्डेटा से बिलोंग कर रहा है, ठीक है। किस फाइलम से बिलोंग करता है, फाइलम कार्डेटा, ठीक है। सब फाइलम क्या है, वर्टिब्रेटा। सेक्शन क्या हो गया, नेथोस्टोमेटा, ठीक है। सुपर क्लास क्या हो गया, टेट्रापोडा हो गया। क्लास क्या हो गया, एम्फीबिया, ये याद रखना है, एनसीईआरटी में बार बार मेंशन किया है, ठीक है। और family Ranidae and genus and species क्या हो जाएगा, राना टिग्राना। साइंटिफिक नेम क्या हो गया, Rana tigrina. Genus and species मिला के साइंटिफिक नेम मोस्टली लिखा जाता है, ठीक है। अब देखो राना टिग्राना के बारे में एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग हम पढ़ते हैं, क्या बताया गया है। Frog जो है वो किस क्लास से बिलोंग करते हैं, क्लास एम्फीबिया से बिलोंग करते हैं, ठीक है। अभी जस्ट मैंने हमने पढ़ा। और ये जो, जो Frog है, ठीक है, ये कहाँ पे सरवाइव करते हैं, देखो इनको एम्फीबिया में रखा गया है, मतलब ये क्या है, लैंड पे भी सरवाइव कर ले रहे हैं और वाटर बॉडी में भी सरवाइव कर ले रहे हैं, ठीक है। तो देखो मोस्टली जो Frog है वो वाटर में सरवाइव नहीं करते हैं। जब इनको ब्रीडिंग का सीजन आता है, ब्रीडिंग करने का, तो ये वाटर में एग को देने के लिए जाते हैं या पॉपुलेशन करने के लिए जाते हैं, ठीक है। जब ये, और वो एग इनका वाटर में ही डेवलप होता है और लार्वा बनता है, उस लार्वा को बोलते हैं टैडपोल, ठीक है। टैडपोल जब एडल्ट में कन्वर्ट हो जाता है तो वो एडल्ट फिर से कहाँ पे सर्वाइव करने चला जाता है, लैंड सरफेस पे। और जब उसकी सीजन आती है, ब्रीडिंग सीजन, then वो फिर से वाटर की तरफ कम बैक होते हैं, क्योंकि उनका एग जो है वो ड्राई हो जाएगा और डेड कर जाएगा, ठीक है। इससे बचने के लिए वो क्या करते हैं, वाटर की तरफ, मतलब बोल सकते हो कि सिर्फ रिप्रोड्यूस करने के लिए वो वाटर में वाटर की तरफ मूव करते हैं, ठीक है। तो लैंड पे क्या है, ये एडल्टहुड, जब एडल्ट रहेंगे तो लैंड पे सर्वाइव करेंगे, ठीक है। वाटर बॉडी में दो रीजन में जाएंगे, पहला जब एग के फॉर्म में है, ठीक है, और वो लार्वा के फॉर्म में कन्वर्ट हो गए तब जाएंगे, मतलब टैडपोल किस फॉर्म में, जब वो टैडपोल के फॉर्म में आ जाएँगे तब, ठीक है। लार्वा फॉर्म को क्या बोलते हैं? टैडपोल। और जैसे ही ये एडल्ट होंगे फिर किधर की तरफ रोटेट कर जाएँगे? लैंड की तरफ। और जब इनकी ब्रीडिंग सीजन आती है तो फिर से ये लैंड से कहाँ की तरफ आते हैं? वाटर की तरफ मूव कर जाते हैं, ठीक है। तो इनको बोल सकते हैं दे आर एक्वाटिक एंड क्या बोल सकते हो, इनका हैबिटेट क्या है? Aquatic, aquatic and terrestrial habitat दोनों। टेरेस्ट्रियल का मतलब लैंड पे, ठीक है, एक्वाटिक का मतलब वाटर, ठीक है। तो ये मोस्टली फ्रेश वाटर में पाए जाते हैं, ठीक है, मैराइन वाटर में नहीं पाए जाते हैं। तो जो और फ्रेश वाटर की तरफ ये क्यों सर्वाइव करते हैं? क्योंकि अभी जस्ट मैंने बताया, ठीक है, जब एक फॉर्म में होंगे, जब ये किस फॉर्म में है? एक फॉर्म में है, ठीक है, एक के फॉर्म में है, और एक से क्या बन रहा है? टैडपोल बन रहा है, ठीक है। तो ये किस, यहाँ पे सर्वाइव करते हैं। जैसे ही एडल्ट होंगे वो लैंड की तरफ मूव कर जाएँगे, और जब इनकी ब्रीडिंग की सीजन आ गई फिर से ये कहाँ आ जाएँगे? वाटर बॉडीज में आ जाएँगे, ठीक है, दैट्स इट। अब आते हैं इनको कब देखा जाता है। मोस्टली आप Frog को कब देखने को मिलता है? एनसीईआरटी कहती है कि आप कब इसे देख सकते हो, तो ड्यूरिंग ओनली रेनी सीजन में आप इसे विजिबल कर पाते हो। कब देखते हो इसको? रेनी सीजन, ठीक है। कब हम देखते हैं इसको? रेनी सीजन में इसको हम देख पाते हैं, ठीक है। दे डोंट हैव, मतलब ये रेनी सीजन में ही दिखते हैं। क्यों? क्योंकि ये दो तरह का कैरेक्टर शो करते हैं, एक एस्टिवेशन का कैरेक्टर शो करते हैं और एक हाइबरनेशन का कैरेक्टर शो करते हैं, ठीक है। क्योंकि इनकी जो बॉडी का टेम्परेचर है, ठीक है, जो इनका बॉडी का टेम्परेचर है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, जो बॉडी का टेम्परेचर है वो फिक्स नहीं होता है, नॉट फिक्स बोल सकते हो, body temperature is not fixed, ठीक है, नॉट कांस्टेंट, मतलब इनकी जो बॉडी की टेम्परेचर है वो कांस्टेंट नहीं होती है, मतलब क्या है, ये चेंज होता रहता है, ठीक है। दैट्स वाई इनको एक स्पेशल नेम देते हैं, कोल्ड ब्लडेड एनिमल। क्या बोलते हैं इनको? कोल्ड ब्लडेड एनिमल बोला जाता है। तो जो Frog होते हैं वो कैसे एनिमल है? ब्लडेड एनिमल्स में आते हैं, ठीक है। They are cold blooded animal, और एक स्पेशल नाम देते हैं कीमोथर्म, क्या बोलते हैं इनको? Poikilothermous. What we say that? Poikilothermous.
पोकिलोथर्मस, ठीक है, एक स्पेशल नेम, मतलब क्या कहा गया, जो Frog है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा, जो Frog है इसकी बॉडी टेम्परेचर क्या है, वेरिएबल है, मतलब चेंज होता रहता है, ठीक है, फिक्स टेम्परेचर नहीं होता है। That's why ये कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स हो गए, मतलब इनको एक स्पेशल नेम दिया गया, they are poikilothermous, ठीक है। अब देखिए इनको एक दे हैव एबिलिटी, एक बहुत स्पेशल पावर होती है इनके पास, जिनको उसके वजह से इनको अपने आप को ये क्या कर पाते हैं, देम सेल्फ प्रोटेक्ट, मतलब ये अपने आप को खुद बचा पाते हैं, ठीक है। जो Frog हैं वो अपने आप को क्या कर सकते हैं, बचा सकते हैं, प्रोटेक्ट कर सकते हैं। किस आ, किस तरीके से, अपने बॉडी के कलर को चेंज करके। आप लैंड पे देखोगे तो जो जिस मिट्टी में वो रहेंगे उस मिट्टी के कलर्स को अडॉप्ट कर लेंगे। अगर ग्रास में रह रहे हैं, ग्रीन ग्रास है, तो वहाँ आप, आप किस तरीके का देखोगे, उनको ग्रीन कलर का देखोगे, ठीक है। मतलब क्या है, इनमें कैपेबिलिटी है, एबिलिटी है कि ये क्या कर पाए, अपने कलर को चेंज कर पाए, ठीक है। तो इनके स्किन में एक स्पेशल सेल पाई जाती है जिसको क्रोमेटोफोर बोलते हैं, ठीक है। क्रोमेटोफोर सेल इनके कलर चेंज करने में हेल्प करती है, ठीक है। तो that's why जब ये कलर चेंज करते हैं, मतलब ये क्या करते हैं, अपने दुश्मन को चीट करते हैं। That's why NCERT ने इन्हें क्या कहा, कम्यूफ्लेज बोलता है, ठीक है। They have ability to change the colour, ठीक है। That's why they are camouflage and this, इस तरीके से अपने आप को प्रोटेक्ट करना ही क्या कहलाएगा, मिमिक्री, ठीक है। क्या कहलाएगा, मिमिक्री। तो you know that ना, ये लाइन आपको समझ में आ गई होगी। तो they have ability to protect them from self, ये अपने आप को दुश्मन से बचा लेते हैं by the change the colour, ठीक है, कलर को चेंज करके, ठीक है। और क्या करते हैं, मिमिक्री कर लेते हैं, मतलब उस एरिया को उस सराउंडिंग के अकॉर्डिंग अपने कलर को क्या कर लेते हैं, चेंज कर लेते हैं, राइट। और क्या इसमें है, जो आ, क्या खाते हैं, ठीक है, तो they are carnivorous, they are carnivorous, ठीक है। जब ये एडल्ट होते हैं then जो एडल्ट Frog है वो क्या है, कॉर्निवोरस है, ये इंसेक्ट, ठीक है, fish, egg, such type of food को कंज्यूम करता है। बट जब ये लार्वा फॉर्म में होता है, टैडपोल फॉर्म में, तो ये ओनली प्लांट प्रोडक्ट्स खाता है। कौन सा प्रोडक्ट फीड करता है, प्लांट प्रोडक्ट फीड करता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। Frog की क्या क्या आपने मॉर्फोलॉजी पढ़ी अभी।
हमने Frog में ये पढ़ा, Frog can live both, जो Frog होते हैं वो दोनों जगह रह सकते हैं, लैंड पे और वाटर में, ठीक है। मोस्टली ये लैंड पर रहते हैं जब ये एडल्ट हो जाते हैं, अदरवाइज जब ये एक फॉर्म में और लार्वा स्टेज में होते हैं तो ये इनका सर, ये किसमें सर्वाइव करते हैं, एक्वाटिक रीजन, मतलब फ्रेश वाटर में ये सर्वाइव करते हैं, ठीक है। जैसे ही ये मैच्योर हो जाएँगे ये किधर की तरफ रोटेट कर जाएँगे, लैंड की तरफ रोटेट कर जाएँगे। जब इनका ब्रीडिंग का सीजन आएगा ये कम फिर से दोबारा पानी की तरफ, वाटर की तरफ मूव कर जाएँगे। तो एनसीईआरटी की लाइन है, देखिए एनसीईआरटी ने सीधे लिखा है Frog can live both on land and fresh water, ठीक है, in fresh water, land and in fresh water belong, मतलब ये फ्रेश वाटर एक्वाटिक रीजन दो होती है, marine water and fresh water. तो जो हमारा पॉन्ड का वाटर है, जो लेक का वाटर है वो फ्रेश वाटर है, जो सी का वाटर है वो मैराइन वाटर है। तो मैराइन वाटर में नहीं मिलते हैं, दे सर्वाइव इन लैंड या फ्रेश वाटर। तो फ्रेश वाटर में दो स्टेज में रहते हैं, जब ये एक फॉर्म में होते हैं और जब लार्वा फॉर्म में होते हैं, ठीक है। दे uh, किस क्लास से बिलोंग करते हैं, तो ये एम्फीबिया क्लास से बिलोंग करते हैं। और फाइलम, इनका फाइलम का क्या नाम है, कॉर्डेटा, जो मैंने आपको डिटेल में यहाँ बताया, ठीक है। आफ्टर that इनका मोस्ट कॉमन स्पीसीज Frog जो है इंडिया में वो क्या है, तो राना टिग्राना है, जिसको क्या बोलते हैं, बुल Frog के नाम से जानते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आते हैं एग्जाम्पल के तौर पे आप देखोगे, ठीक है, हाइला, हाइला एक Frog है जो ट्री Frog के नाम से जाना जाता है, ठीक है। अलाइक्स जो Frog है वो मिडवाइफ टोड के नाम से जानी जाती है, ठीक है। बफो जो है कॉमन टोड है, ठीक है। और ये इसके बारे में हम लोग स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। इनमें देखोगे तो नेक रीजन नहीं मिल रहा है, हेड रीजन बचा हुआ है और ट्रंक रीजन है, ठीक है, नेक डिसअपियर्ड है। तो ये हम लोग अभी इनके एक्स्ट्रा मॉर्फोलॉजी पढ़ेंगे जिसमें हेड और ट्रंक को डिवाइड करके और कलर की बात करेंगे, ठीक है। और इनका क्या, इनके पास क्या है, फोर लिम्स है, हैंड लिम्स है, ठीक है। और आते हैं नीचे नेक्स्ट पेज। अब पोडा जो है जिसको देखोगे इसमें लिम्स नहीं पाया जाएगा, ठीक है। फ्लाइंग Frog है जिसको रैकोफोरस बोलते हैं, और सलमेंडर जिसमें टेल पाया जाता है, ये ऐसा Frog है जिसमें टेल पाया जाता है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। आते हैं अब देखो इनकी एबिलिटी की बात करोगे तो क्या क्या जो राना टिग्राना है उनमें क्या क्या पाया जा रहा है। तो Rana tigrina don't have constant body temperature, they don't have constant body temperature, मतलब जो राना टिग्राना है, जो जनरल Frog हमारे इंडिया में पाया जाता है, उनमें जो भी एम्फीबियन है, ठीक है, जितने भी एम्फीबियन के बारे में आप पढ़ोगे वो कोल्ड ब्लडेड होते हैं, ठीक है, वार्म ब्लडेड नहीं होते हैं। और कोल्ड ब्लडेड एनिमल उनको कहते हैं जिनकी बॉडी टेम्परेचर फिक्स नहीं होती है, ठीक है। तो don't, they don't have constant body temperature, That is why their body temperature is vary मतलब वेरिएबल चेंज होता रहता है with the temperature of the environment किसके अकॉर्डिंग जो एनवायरनमेंट में टेम्परेचर बना हुआ है। दैट्स वाई इनको बोला गया है कोल्ड ब्लडेड या पोकिलोथर्मस ठीक है? और एक चीज़ जो अभी हमने बताया कि इनके पास एबिलिटी है अपने आप को क्या करने की प्रोटेक्ट करने की, किससे? दुश्मनों से एनिमीज से, कोई एनिमल इनको खा ना जाए, ठीक है? इसके लिए ये छुपने के लिए क्या करते हैं? They have ability to change in the colour of the ठीक है Frog तो जो Frog होते हैं, उनके पास कैपेबिलिटी होती है, वो क्या कर पाए? अपने कलर को चेंज कर पाए, ठीक है? किसमें? अकॉर्डिंग टू अगर ग्रीन ग्रास में है तो ग्रीन ग्रास के अकॉर्डिंग चेंज कर लेंगे लैंड पे है तो सॉइल के अकॉर्डिंग चेंज कर लेंगे जैसा उनका कलर होगा, ठीक है? तो यहाँ पे दिए they have ability to change the colour to hide them from the enemies मतलब दुश्मनों से बचने के लिए ऐसा ये कलर चेंज करने की कैपेबिलिटी को अपनाते हैं और इनके स्किन में कौन सी कौन सी सेल पाई जाती है जो सेल को कलर प्रोवाइड करती है तो वो क्या है बेटा? क्रोमेटोफोर क्रोमेटोफोर सेल है जो इनको कलर प्रोवाइड करता है, ठीक है? तो दैट्स वाई इसको मतलब बोलते हैं कि ये क्या कर रहे हैं? एनिमी को चीट कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं ये? अपने दुश्मनों को चीटिंग कर रहे हैं, ठीक है? दैट्स वाई एनसीईआरटी ने इनको बोला कैम्यूफ्लेज ठीक है? क्या करता है ये? कैम्यूफ्लेज और इस टाइप के कलर प्रोटेक्शन कलरेशन को ही क्या कहते हैं? मिमिक्री कहते हैं, ठीक है? तो you have also know that frog are seen during कब दिख not seen आपको कब दिखते हैं? तो ड्यूरिंग रेनी सीज़न आपको विजिबल बहुत ज़्यादा दिखते हैं, ठीक है? कब नहीं दिखते हैं? You also know that frog are not seen कब दिखेंगे आपको? तो ड्यूरिंग रेनी सीज़न दिखेंगे। कब नहीं दिखेंगे? तो जब एक्सट्रीम गर्मी पड़ रही है एक्सट्रीम समर सीज़न है एक्सट्रीम कोल्ड है, उस दोनों समय में आपको Frog क्या होंगे? हाइड हो जाएँगे, छिप जाएँगे। कहाँ छिप जाएँगे? बरों के अंदर अकॉर्डिंग टू टेम्परेचर ठीक है? अपने आप को एक्सट्रीम हीट से बचाने के लिए बरों के अंदर वो क्या जाके पॉन्ड के नीचे आए, जहाँ पे उनको मॉइस्चर नमी, जहाँ जिस बरों में उनको क्या मिले, नमी मिले, मॉइस्चर्स मिले, ये वहाँ पे जाके छिप जाते हैं, ठीक है? और स्लीप मोड ले लेते हैं। तो जब ये आ, समर सीज़न में हाइड होते हैं, ठीक है, तो उनको एस क्या बोला जाता है? एस्टिवेशन बोलते हैं। When they hide during summer season, they are this type of sleeping, summer sleep बोलते हैं। इस समर स्लीप को क्या नाम दिया गया? एस्टिवेशन कहा गया। और ड्यूरिंग विंटर, जब ये विंटर स्लीप लेते हैं, ठीक है, तो इसमें ये लॉन्ग होता है, जो एस्टिवेशन होता है वो शॉर्ट टाइम होता है। एस्टिवेशन का जो पीरियड है वो शॉर्ट टाइम पीरियड होता है as compare to hibernation. Winter season में ये लॉन्ग टाइम, ठीक है, लंबे समय तक इसमें स्लीप मोड में जाते हैं, जिसमें हाइबरनेशन में जाने की वजह से ये बॉडी की एक्टिविटी नहीं करते हैं, जिसकी वजह से इनके बॉडी की मेटाबॉलिक एक्टिविटी जो होती है वो स्लो हो जाती है और उनको सर्वाइव करने के लिए कम एनर्जी की रिक्वायर्ड होती है, जो इन अपने बॉडी के सरफेस मतलब एडिपोज टिश्यू इनमें भी पाया जाता है, जो फैट के फॉर्म में कलेक्ट होता है, उसी फैट को से वो क्या लेते हैं, एनर्जी को ऑब्टेन करते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे।
अब देखो मॉर्फोलॉजी की बात करोगे Frog का, ठीक है, तो Frog में आप क्या पाओगे?